गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं कॉक। इसके लिए आपको कलर की ज़रूरत होगी। सबसे पहले आप कॉपी के ऊपर अपने हाथों को इस तरह से रख लें और पूरे हाथ की स्केचिंग कर लें। बिल्कुल इस तरह आप लोग भी अपनी कॉपी में स्केच कर लें और उसके बाद जैसे उंगलियों में डिवाइड होता है वैसे हम भी इसमें डिवाइड कर देंगे। सारी उंगलियों में इसी तरह डिवाइड कर, इस तरह आप लोग भी सारी उंगलियों में बिल्कुल इसी तरह डिवाइड कर लें। उसके बाद हम लोग बनाएंगे, यहाँ से एक बीक बनाएंगे, इस तरह से बनाएंगे और इसके ऊपर एक कलगी बनाएंगे और नीचे एक, और यहाँ आइस बना देंगे, बिल्कुल इस तरह। अब इसको हम थोड़ा सा और शेप में लाएंगे, इस तरह बनाएंगे और एक लेग बना देंगे यहाँ से। यहाँ से पहले ऐसे एक शेप लाएंगे, इसको ऐसे करेंगे, इस तरह से, फिर इधर से लाएंगे, इस तरह करेंगे, बिल्कुल इस तरह करेंगे। और अब हम लोग इसको कलर करेंगे। कलर करने के लिए मोम कलर का यूज़ करेंगे। सबसे पहले हम रेड कलर का यूज़ करेंगे। जितने भी फिंगर के टॉप हिस्से हैं उनको हम रेड कलर से करेंगे। इस तरह से आप लोग भी रेड करेंगे। उसके बाद हम ग्रीन का यूज़ करेंगे। इसके बाद हम ऑरेंज का यूज़ करेंगे। इस तरह से सारे फिंगर्स में बिल्कुल इस तरह से ऑरेंज करेंगे। और अब हम करेंगे पर्पल। ये बन गया आपका कॉक। अब हम इसका नाम लिख देंगे कॉक। इसी तरह आप लोग भी अपनी मैथ्स कॉपी में बनाएं। Thank you.